हवा में नहीं उरती फिर भी आखिर के उपैरों में पहने जाने वाली सिलीपर्स का हलाती है हवाई चपल अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो बने रहना वीडियो के अंड तक लेकिन उससे पहले चैनल पहले है तो वीडियो का लाई करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए आज के वीडियो स्टाट करते हैं इस दुनिया महर्चिज के बनने और उसके उत्पत्ति के पीछे कोई नो कोई इतियाज जरू चीपा होता है इस परकार आज हम बात करेंगे हवाई चपलों की हम सबने बच्पन से होई चपल का नाम सुना है इसका इस्तमाल हम सभी रोजाना करते हैं दुनिया के अलग अलग जगों पर होई चपल का इस्तमाल काफी लंबे समय से किया जा रहा है वही समय के साथ साथ इसके डिजाइन और रंग भी बदलते रहे हैं लेकिन इसके बदलाओ के बावजूद इसके इस्तेमाल में कोई कमी नहीं आई है आप भी बच्पन से इसका इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि अकिर हवाई चपल का नाम हवा ही क्यों पड़ा जब कि ये तो हवा में उरती भी नहीं है अगर नहीं तो आईए आज हम आपको इसके पीछे का राज बताते हैं हमसुस होता हो इसलिए इसे हवाई चपल कहा जाता हो अलाकि यह तरक नहीं है दरसल हवाई चपल का नाम उसकी उत्त प्रती से जुड़ा हुआ है इसकारो की अंसर अमिरिका में एक आइलेंड है हवाई आईलेंड उस आईलेंड पर एक खांस तरह का पेंड मिलता है जिसे टी के नाम से जाना जाता है इस पेंड के जरिये ही एक रबर जैसे फैबरिक तयार किया जाता है जो काफी लचीला होता है इस फैब्रिक से ही चपल बनाई जाती है यही कारण है कि चपलो को हावाई चपल कहा जाता है इसके आलावा हावाई चपलो का जपान से बिल्लिंग जोड़ा गया है जिस डिजाइन के हावाई चपल हम सभी पांते हैं वैसे ही सेम चपल जपान में पहले पहनी जाती थी इन इन हावाई चपल के नाम से जाना जाने लगा बता दे इन हावाई चपलों का सित्माल सेकेंड वर्ल वार के दौरान अमेरिकी सेनिकों ने भी किया था जिसके बाद दुनिया भर में हावाई चपल मस्हूर हो गई इंफर्मिशन अच्छा लगा तो वीडियो का लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो